हलो प्यूवर्स, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल, मैं हूँ पूजा लूत्रा और आज मैं आपको बताऊंगी कलॉण जी यानि अनियन सीड्स के अद्गुत फायदे दोस्तों कलॉण जी इस धर्ती की संजीवनी है, ये अंगिनत रोगों को ठीक करने के लिए बहुत ही उप्योगी है कुरान शरीफ में भी कलॉण जी के बारे में बताया गया है और ये माना जाता है कि कलॉण जी मौट को छोड़ कर हर मर्ज की दवा है सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि इसका सेवन कैसे करना है, इसको कंज्यूम कैसे करना है, फिर मैं आपको बताऊंगी कलॉण जी के फायदे कलॉण जी के बीजों को आप चबा कर खा सकते हैं, इन्हें पीस कर शेहद के साथ खाया जा सकता है कलॉण जी को पानी में उबाल कर इसका काढ़ा बना कर पिया जा सकता है कलॉण जी के पाउडर को दूथ में डाल कर आप पी सकते हो, इसे सलाद, सैंड्विच या सूप में डाल कर भी खाया सकता है एक दिन में आप कलॉंजी का एक छोटा चमच यानी पांच से साथ ग्राम की मात्रा में उप्योग कर सकते हो आईए जानते हैं कलॉंजी के फायदे दोस्तों कलॉंजी शुगर या डाविटीज की बिमारी के लिए बहुत ही एफेक्टिव रेमिडी है इससे ब्लड ग्लूकोज लिवल कम होता है और इंसुलिन का प्रोडक्शन स्टिमिलेट होता है कलॉंजी का सेवन करने से ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल में रहता है और शरीर में ब्लड फ्लो इंक्रीज होता है कलोंजी को तवे पर भून कर उसे पीस कर तेल में मिलाकर सिर में लगाने से गंजा पंदूर होता है नए बाल उगने लगते हैं और बालों का काला पन बरकरार रहता है कलोंजी का काढ़ा बनाकर पीने से सर्दी जुकाम और खासी में बहुत ही आराम मिलता है पांच ग्राम कलोंजी को पीस कर दो चम्मच शहद के साथ अगर रात को सोते समय खाया जाए तो पेट के कीडे नश्ठ हो जाते हैं अगर आप एकने और पिंपल से परिशान हैं कील मुहासों से परिशान हैं तो कलोंजी को पीस कर शहद में मिलाकर इसका लेप अपने चेहरे पर लगाएं मुहासे बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे कलोंजी को शहद के साथ रोज खाने से जोडों का दर्द ठीक होता है दूर होता है नींद भी अच्छी आती है कलोंजी में anti-cancerous properties होती है यहनेक तरह के cancer से हमें बचाती है कई लेडीज को period के time पर बहुत pain होता है या फिर उनके period समय पर नहीं आते हैं उन्हें कलोंजी का सेवन करने से बहुत फाइदा होता है इससे पुरुषों में nightfall की problem दूर होती है कलोंजी को रोज शहद के साथ खाने से दिमाग तेज होता है concentration बढ़ती है अगर आपके पेट में बहुत ज़्यादा gas बनती है तो कलोंजी जीरा और अजवाइन को बराबर मातरा में peace लीचे और फिर इस चूरन का एक चमच खान खाने के बाद गरम पानी के साथ लीचे आपको gas से चुटकारा मिल जाएगा पेशाब की कोई भी समस्या हो जैसे पेशाब का रुक रुक कराना या पेशाब में जलन इसको दूर करने के लिए कलोंजी बहुत ही उपयोगी है दूद में एक छोटा चमच कलोंजी पाउडर मिलाकर आप पेशाब से समबंदे समस्याएं दूर हो जाएंगी तो ये थे कलोंजी के स्वास्तिलाब कलोंजी से किस प्रकार आप अनेकों बिमारियों को ठीक कर सकते हैं आप भी इसे यूज कीजिए और इसका फायदा उठाएए अगर आपको ये जानगारी अच्छी थूलिए थमसब का बतन दबा दीचे और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो से सब्सक्राइब कर लीचे ताकि नए अप्लोड्स के अपडेट्स आपको मिल सके एक अच्छी सी जानकारी लेकर मैं आपके पास विराऊंगी तब तक के लि